नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल maths world पर। दोस्तों आज हम लोग नवीन अंकगणित rs aggarwal का पार्ट सेवन पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग घातांक एवं करणी चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 81 से 95 तक देखेंगे। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बहुत सारे एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस हैं, इसलिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर जरूर कर देना। और दोस्तों अगर चैनल पे नए चैनल को subscribe कर लीजिए, क्योंकि rs aggarwal का फुल सोल्यूशन आपको यूट्यूब में कहीं नहीं मिलेगा। एक चैप्टर, दो चैप्टर, चार चैप्टर का सोल्यूशन मिल जाएगा, लेकिन पूरे rs aggarwal का सोल्यूशन आपको यूट्यूब में नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों चैनल को जरूर subscribe कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आता है तो शेयर जरूर करिए। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। चलते हैं आज के सेशन के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे। दोस्तों 80 तक हो गया था, आज हम लोग देखेंगे 81 से। तो 81 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि zero point zero one two, zero point zero one zero two four, इस पर पावर है एक बट्टा पाँच, इसका वैल्यू निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग करेंगे कि ये देखेंगे कि ये कितने का कितने का पावर पाँच इस पर आएगा। ठीक है दोस्तों, यानी अगर इसको हम लोग एक जीरो दो चार और पाँच अंक आगे दशमलव करें, यानी कि तो नीचे कितना हो जाएगा, एक पर पाँच को जीरो, दशमलव उड़ाएंगे तो नीचे एक पर पाँच जीरो आएगा, क्योंकि पाँच अंक पे दशमलव था। इस पर पावर कितना है, एक बट्टा पाँच। ठीक है, अब दोस्तों दस सौ चौबीस को क्या लिख सकते हैं, दस सौ चौबीस को लिख सकते हैं चार पर पावर पाँच, क्योंकि चार चौका सोलह चौका चौसठ चौका दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन चार से गुना करेंगे दस सौ चौबीस होता है। ठीक है, तो चार पर पाँच का मतलब दस सौ चौबीस और एक पर दस पर पावर पाँच का मतलब एक लाख। ठीक है दोस्तों, पाँच जीरो हो जाएगा यहाँ पर, तो इसका मतलब होगा दस पर पाँच और टोटल पर पावर कितना है, एक बट्टा पाँच। अब दोस्तों क्या करेंगे हम लोग, आपको पता है कि x बट्टा y, अगर x पर पावर ही n हो और y पावर ही n हो तो ये क्या x बट्टा y पर होल पर पावर क्या हो जाता है, n हो जाता है। यह ये तो आपको पता ही होगा। तो चार बट्टा दस पर पावर कितना हो जाएगा, होल पर पावर पाँच, और उस पर भी पावर एक बट्टा पाँच पहले से है तो गुना एक बट्टा पाँच ये हो जाएगा। ये पाँच से पाँच कट जाएगा, यानी हो गया इसका चार बट्टा दस बच गया। चार बट्टा दस मतलब हो गया जीरो पॉइंट फोर। ठीक है दोस्तों, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर सही। कैसे वो समझ में आया? इसको जैसे यहाँ पर पावर को ख़त्म करेंगे, इसका मतलब होगा कि नीचे जितना अंक पीछे पावर था उतना अंक, उतना एक पर उतना जीरो आ जाएगा। ठीक है, नीचे बट्टा में। अब दोस्तों ये है चार पर पावर पाँच और ये है दस पर पावर पाँच, और दोनों पर पावर सेम है तो दोनों का होल पावर पाँच हो गया, और एक और पाँच पहले से था तो पाँच पाँच कट गया और बच गया चार बट्टा दस, इसका वैल्यू होगा जीरो पॉइंट फोर। अगर चार में दस से भाग देंगे तो जीरो पॉइंट फोर इसका आंसर आ जाएगा, जो कि सी ऑप्शन में है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
82 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि तीन प्लस रूट पाँच का वर्गमूल निकालना है। तीन प्लस रूट अंडर पाँच का क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल का मतलब होता है रूट अंडर निकालना है। तो दोस्तों इसको हम लोग दो तरीका से बना सकते हैं, एक तो ऑप्शन से बना सकते हैं, एक बना सकते हैं इसको बेसिक मेथड से। तो बेसिक मेथड से हम लोग बनाते हैं, इसको मान लेते हैं रूट, इसका वर्गमूल मान लेते हैं root under A plus root under B है। ये है बेसिक तरीका, ठीक है, ये है बेसिक। तो बेसिक तरीका, तरीका से पहले बनाते हैं। तो वर्गमूल का मतलब रूट अंडर निकालना है, रूट अंडर निकाल दिए, इसका मतलब होगा मान लिए कि इसका रूट अंडर जो निकालेंगे तो वर्गमूल जो होगा वो root under A root under B होगा। अब दोनों तरफ होल स्क्वायर करेंगे, दोनों तरफ का स्क्वायर करेंगे, जैसे इधर स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, तीन प्लस रूट अंडर पाँच इधर हो जाएगा, और इधर स्क्वायर करेंगे तो A square plus B square यानी ए प्लस बी, क्योंकि इसका स्क्वायर करेंगे तो ए हो जाएगा, इसका करेंगे तो बी हो जाएगा, A square plus B square plus two A B plus two into root under A into root under B हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोनों तरफ के इक्वेशन का कंपैरिजन करेंगे, जो रूट वाला है उसको रूट वाला के साथ कंपैरिजन करेंगे और जो बिना रूट वाला है उसको बिना रूट वाले के साथ कंपैरिजन करेंगे। तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी यहाँ से कितना आ गया, ए प्लस बी आ गया तीन और two root under A root under B जो आ गया वो कितना आ गया, रूट अंडर पाँच। अब फिर इसको दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो फोर ए बी बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, पाँच। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ए प्लस बी निकल गया, यहाँ से फोर ए बी निकल गया। अगर हम लोग ए माइनस बी का होल स्क्वायर निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B. ठीक है, तो यहाँ पर ए प्लस बी दिया हुआ है कितना, तीन, तीन तिया नौ, माइनस फोर ए बी का वैल्यू कितना है, पाँच, नौ में से पाँच गया चार। ठीक है दोस्तों, यानी ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर हो गया वो कितना हो गया, चार हो गया। तो ए माइनस बी कितना हो गया, दो हो जाएगा। ठीक है, तो ए प्लस बी हमको कितना दिया हुआ है, तीन, तो यहाँ से बी बी कट जाएगा तो टू ए बराबर कितना हो जाएगा, पाँच, ए बराबर कितना, फाइव बाय टू, ए बराबर फाइव बाई टू हो जाएगा। और बी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से अगर इसी इक्वेशन से बी निकालते हैं तो बी बराबर हो जाएगा वन बाय टू। ठीक है, अगर इस इक्वेशन में इसको पुट करेंगे, इस इक्वेशन में ए का वैल्यू, तो बी का वैल्यू आ जाएगा एक बट्टा दो। अब दोस्तों हमको ए का वैल्यू निकल गया और बी का वैल्यू निकल गया, तो ये जो वर्गमूल निकाले हैं उसको माने थे इतना, तो यहाँ से दोनों निकल जाएगा, एक वर्गमूल हो जाएगा रूट अंडर पाँच बट्टा दो और एक हो जाएगा रूट अंडर एक बट्टा दो। और दोस्तों यहाँ पर ये बीच में प्लस है तो इसलिए प्लस वाला आंसर हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों अगर ये तो बेसिक मेथड हो गया, अगर आप लोग इसको ऑप्शन से बना बनाना चाहते हैं तो हमको ये देखना पड़ेगा, ऑप्शन से अगर बनाना चाहते हैं तो हमको ये देखना पड़ेगा कि जो ऑप्शन, जिस ऑप्शन में इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर दोनों का स्क्वायर ये पहले वाले टर्म के बराबर हो जाए और बीच में बीच में जो साइन है, साइन वो क्वेश्चन वाले साइन के समान ही है, तो वही इसका आंसर हो जाएगा। तो बारी बारी चेक करेंगे सबका, तो आपको इसका स्क्वायर रूट अंडर पाँच बट्टा दो और रूट अंडर एक बट्टा दो का स्क्वायर करेंगे, अगर दोनों का स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो उसका आंसर जो आ जाएगा वो कितना हो जाएगा, तीन के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये हो जाएगा छः बट्टा दो जो कि तीन के बराबर हो गया, यानी डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बाय ऑप्शन अगर चेक करना है तो जो दो टर्म दिया हुआ है आंसर में, दोनों का स्क्वायर करके अगर बीच में प्लस साइन है तो प्लस साइन वाला आंसर होगा और बीच में माइनस साइन है तो माइनस वाला आंसर होगा, और दोनों का स्क्वायर करके जो जोड़ेंगे वो तीन के बराबर होना चाहिए, यानी पहले टर्म के बिना बिना रूट वाले टर्म के बराबर होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। 83 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, x, x का वैल्यू दिया हुआ है, x बराबर कितना दिया हुआ है, seven minus four root under three, और हमको क्या निकालना है, x plus एक बट्टा x का वैल्यू। x तो दिया हुआ है, अब एक एक बट्टा x निकाल लेंगे और दोनों को जोड़ देंगे तो आ जाएगा आंसर। तो एक बट्टा x निकाल लेते हैं, एक बट्टा x क्या हो जाएगा, एक बट्टा सात minus four root under three. अब इसको नीचे में रूट वाला आ गया तो इसको रूट नीचे रूट हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हर का परिमेयकरण करना पड़ेगा। परिमेयकरण कर कैसे करते हैं, जो नीचे हर में जो टर्म दिया हुआ है उसका साइन चेंज करके ऊपर नीचे उसी से गुना कर देते हैं। तो ऊपर क्या हो जाएगा, एक गुना seven plus four root three, ठीक है, क्योंकि साइन चेंज हो गया तीन होगा, साइन चेंज करना पड़ा, यहाँ माइनस था तो ये प्लस हो गया, और नीचे भी क्या हो जाएगा, seven minus four root three में इसमें क्या कर देंगे, साइन चेंज करके गुना कर देंगे, seven plus four root under three, ठीक है। ऊपर हो गया seven plus four root under three, नीचे क्या हो जाएगा, एक है ए, इसको मान ले, इसको बी मान ले, इसको ए मान ले, इसको बी मान ले, ए माइनस बी और ए प्लस बी हो गया, इंटू में है, ठीक है। तो A minus B into A plus B बराबर होता है A square minus B square, formula है A square minus B square बराबर A plus B into A minus B. तो यहाँ पर तो उसका A minus B into A plus B है, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A square minus B square, यानी सात का square minus four root under three का स्क्वायर। अब यहाँ से अब यहाँ यहाँ सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब ऊपर कितना हो जाएगा, seven plus four root under तीन, और नीचे क्या हो जाएगा, सात सत्ते उनचास में से चार चौका सोलह तीन अड़तालीस जाएगा, उनचास में से अड़तालीस जाएगा तो बचेगा एक, यानी हो गया seven plus four root under three. ये क्या हो गया, ये फोर बाहर में होगा, ठीक है, फोर रूट थ्री हो गया। हमको x का वैल्यू और प्लस एक बट्टा x दोनों का वैल्यू आ गया, दोनों को जोड़ेंगे, x का वैल्यू कितना था, ये x का वैल्यू है seven minus four root under three, और वन बट्टा x का वैल्यू आ गया कितना, प्लस कर देंगे seven plus four root under three. अब ये माइनस में है और ये प्लस में है, कैंसिल हो जाएगा। सात प्लस सात कितना हो जाएगा, चौदह। ठीक है दोस्तों, यानी इसका डी ऑप्शन सही हो गया। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर बस एक ही दिमाग लगाना था, एक बट्टा एक्स निकालने के लिए हर का प्रमेयकरण करना था। ठीक है, 84 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि x बराबर तीन प्लस रूट आठ, क्या है, x बराबर तीन प्लस रूट अंडर आठ, यहाँ पर हमको निकालना है एक्स स्क्वायर प्लस वन बट्टा एक्स स्क्वायर। सबसे पहले हमको एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा। एक्स स्क्वायर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर यानी नौ प्लस बी स्क्वायर यानी आठ plus two A B, two A B यानी दो तिया छः रूट आठ, छः रूट आठ। ठीक, समझ में आ गया होगा। ए प्लस बी का इसको स्क्वायर कर दिए तो क्या हो जाएगा, A square plus B square plus two A B हो गया। ये ये हो गया सत्रह प्लस छः रूट अंडर आठ। ठीक है, हमको एक्स स्क्वायर का वैल्यू आ गया सत्रह प्लस छः रूट आठ। अब हम एक्स एक बट्टा एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकाल लेंगे, एक बट्टा सत्रह प्लस छः रूट अंडर आठ इसका वैल्यू निकालना है। अब नीचे रूट वाला होगा तो ऊपर नीचे हर का परिमेयकरण कर देंगे, तो ऊपर नीचे साइन चेंज करके गुना कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा सत्रह माइनस छः रूट आठ और नीचे क्या हो जाएगा सत्रह प्लस छः रूट आठ में इसमें गुना कर देंगे साइन चेंज करके इसी से सत्रह माइनस छः रूट आठ। ठीक है दोस्तों, अब ऊपर हो जाएगा सत्रह प्लस छः रूट आठ और नीचे कितना हो जाएगा, नीचे जो हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर a plus B into A minus B है, A square minus B square, तो सत्रह का स्क्वायर कितना होगा दो सौ नवासी माइनस बी स्क्वायर, छः एक छत्तीस, छत्तीस गुना आठ कितना होता है दो सौ अट्ठासी। ठीक है, तो ये हो जाएगा सत्रह प्लस छः रूट अंडर आठ और हमको निकालना है वैल्यू एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू था सत्रह प्लस छः रूट अंडर आठ। ठीक है दोस्तों, यहाँ ऊपर माइनस है तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो जाएगा फिर एक बट्टा एक्स स्क्वायर का वैल्यू हमको कितना आया सत्रह माइनस छः रूट अंडर आठ, ये माइनस था ये प्लस था कैंसिल हो गया, सत्रह सत्रह जोड़ेंगे तो चौंतीस। ठीक है, यानी इसका सी ऑप्शन सही हो गया। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 85 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, 85 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या कह रहा है कि दिया हुआ है संख्या रूट दो, तीन करनी तीन, चार करनी चार और छः करनी छः, इसमें सबसे बड़ी संख्या निकालना है।
ग्रेटेस्ट वन, जो सबसे बड़ी संख्या है उसको फाइंड करना है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर रूट अंडर दो है, इसका मतलब है कि पीछे कुछ नहीं है, इसका मतलब पीछे दो छुपा हुआ रहता है, ठीक है, दो को हम लोग लिखते नहीं है। तो इसको रूट हटाने के लिए, रूट हटाने पर क्या करना पड़ता है, जो पीछे छुपा हुआ है, जिस जो, जो पीछे लिखा हुआ है करनी में, उसको क्या करते हैं, एक बट्टा करके सामने लिखते हैं पावर में, यानी दो पर पावर कितना हो जाएगा, एक बट्टा दो। उसी तरीके से तीन पर पावर कितना, एक बट्टा तीन, चार पर पावर एक बट्टा चार और छः पर पावर एक बट्टा छः। अगर पावर में लिखना हो इसको तो ये बट्टा में आ जाता है, ठीक है, जो पीछे वाला है। अब क्या करना पड़ेगा, अब दोस्तों जो बट्टा में है दो तीन चार छः सबका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। एलसीएम तो आपको लेने आता ही होगा, एलसीएम ले लेंगे बारह हो जाएगा। अब क्या करना पड़ेगा, जो बट्टा में है सभी को हम लोग बारह करना है, कितना से गुना करें कि सब बारह हो जाए, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा, दो को बारह करना है तो छः से गुना करना पड़ेगा। अगर हम नीचे छः से गुना करते हैं तो ऊपर भी छः से करना पड़ेगा, तभी ना ये चेंज नहीं होगा। किसी भी अगर ए बट्टा बी है, अगर नीचे हम दो से गुना करते हैं ऊपर भी दो से गुना कर देंगे तो ये चेंजिंग कुछ नहीं होगा, मतलब यही रहेगा, यानी कि ऊपर भी छः से करना पड़ेगा, ऊपर छः हो जाएगा, नीचे बारह हो जाएगा। इसमें कितना करना पड़ेगा, नीचे चार से तो ऊपर भी चार से, तो तीन पर पावर चार बट्टा बारह हो जाएगा। इसमें भी क्या करना पड़ेगा, इसमें तीन से करना पड़ेगा, चार पर पावर नीचे बारह ऊपर कितना तीन हो जाएगा, और छः पर पावर ऊपर भी दो और नीचे भी बारह, ठीक है, हो गया। अब दोस्तों जो दो पर पावर छः गुना एक बट्टा बारह लिख सकते हैं, तीन पर पावर चार गुना एक बट्टा बारह लिख सकते हैं, चार पर पावर तीन गुना एक बट्टा बारह लिख सकते हैं इसको, और छः पर पावर दो गुना एक बट्टा बारह लिख सकते हैं। इसी को इस फॉर्म में चेंज कर दिए, ठीक है। अब दो पर पावर छः का वैल्यू क्या होता है, दो पावर छः का वैल्यू चौंसठ होता है, तो चौंसठ पर पावर कितना एक बट्टा बारह, तीन पावर चार का मतलब इक्यासी, इक्यासी पावर कितना एक बट्टा बारह, चार पर पावर तीन का मतलब चौंसठ, चौंसठ पर पावर कितना एक बट्टा बारह, और छः पर पावर दो का मतलब छत्तीस, छत्तीस पावर कितना एक बट्टा बारह। दोस्तों सबका पावर क्या हो गया, अब समान हो गया, सबका पावर समान हो गया। इसका मतलब है कि जो संख्या जिसका बेस ज्यादा होगा वही संख्या सबसे बड़ी होगी। सबसे बड़ा कौन सा है, ये है, यानी ये है, यानी ये है, यानी ये, यानी ये। सबसे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी, ग्रेटेस्ट वन, तीन करनी तीन। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। सबका इसमें क्या करना पड़ता है, सबका पावर हम लोगों को बराबर करना पड़ता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन में क्या करना पड़ता है, सबका पावर बराबर करना पड़ता है, और पावर बराबर कैसे करते हैं वो मैंने आपको इसमें बता दिया है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और देखते हैं इस पर।
86 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, रूट अंडर 86 है, ठीक है, रूट अंडर तीन, तीन करनी चार, चार करनी छः और छः करनी आठ है। इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? दोस्तों मैंने बताया अभी कि इसको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले एक बट्टा दो हो जाएगा, पीछे कुछ नहीं था, पीछे दो है यानी एक बट्टा दो, चार पर पावर एक बट्टा तीन, और उसी तरीके से छः पर पावर एक बट्टा चार लिख देंगे इसको, और इसको आठ पर पावर एक बट्टा छः, और सबका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ रहा है यहाँ पर, एलसीएम आ जाएगा दो तीन चार छः का एलसीएम हो जाएगा बारह। अब नीचे सबका बट्टा में जो है हर हर सबका बारह करना है, तो बारह करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस पर भी छः से गुना करना पड़ेगा, तीन पर छः बट्टा बारह। उस तरीके से इसमें कितना करना पड़ेगा, चार से चार पर चार बट्टा बारह, इसमें कितना से करना पड़ेगा तीन से छः पर तीन बट्टा बारह, इसमें कितना से करना पड़ेगा दो से, ऊपर नीचे दोनों दो से गुना करना पड़ेगा, तो इसलिए आठ पावर दो बट्टा बारह। अब दोस्तों तीन पावर छः का वैल्यू कितना होता है, ये होता है सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस पर पावर कितना हो जाएगा अब एक बट्टा बारह। उसी तरीके से चार पर चार का मतलब दो सौ छप्पन, इस पर पावर एक बट्टा बारह, और छः पर तीन का मतलब दो सौ सोलह, इस पर पावर एक बट्टा बारह, और आठ पर दो का मतलब चौंसठ पर पावर एक बट्टा बारह। अब दोस्तों सबका पावर समान हो गया तो जो बेस जितना सबसे ज्यादा होगा वही सबसे बड़ी संख्या, यानी इसका बेस सबसे ज्यादा, यानी सबसे बड़ी संख्या कौन सी, रूट अंडर तीन, तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों 87 नंबर क्वेश्चन आप लोग खुद से इसको सॉल्व करके देखेंगे। यहाँ पर 1.5 है, इसको हम लोग लिख लेंगे तीन बट्टा दो, वन पॉइंट फाइव को तीन बट्टा दो लिख देंगे, और तीन बट्टा दो का मतलब है कि तीन बट्टा दो पर पावर क्या लिख देंगे, छः बट्टा छः कर देंगे। आगे आप लोग सॉल्व करेंगे इसको तो ये कंडीशन आएगा जहां पर तीन बट्टा दो पर पावर छः बट्टा छः हमको करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, आप इसमें दिमाग लगाएंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, नहीं होगा तो मैं आगे सेशन में इसको बता दूंगा। ठीक है, आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। 88 नंबर क्वेश्चन भी दोस्तों आप लोग के लिए है, आप लोग इसको सॉल्व करेंगे, इसको बढ़ते क्रम में लिखना है। ठीक है, सबका पावर बराबर करेंगे और जिसका बेस सबसे ज़्यादा है वो सबसे बड़ा होगा, जिसका उससे छोटा है वो उससे छोटा होगा, सबसे छोटा है वो सबसे छोटा होगा। सबका पावर क्या करना पड़ेगा, पहले बराबर करना पड़ेगा। वो पावर कैसे बराबर करते हैं ये मैंने आपको सिखा दिया है। तो दोस्तों इसको आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे। ठीक है, 89 नंबर क्वेश्चन मैं सॉल्व करके आपको बताता हूँ। ठीक है, इस पर दिया हुआ है दो पर पावर एक बट्टा तीन, तीन पर पावर एक बट्टा तीन और आठ पर पावर एक बट्टा आठ और नौ पर पावर एक बट्टा नौ। इसमें सबसे बड़ी संख्या निकालना है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। ठीक है, तो सब क्या करेंगे, सबका पावर हम लोग बराबर कर लेंगे सबसे पहले। तो दो पर पावर एक बट्टा तीन, दो पर पावर एक बट्टा तीन है। ठीक है, तो दो पर पावर एक बट्टा तीन लिख दिए, फिर कितना है, तीन पर पावर एक बट्टा तीन है, फिर आठ है, आठ को क्या लिख सकते हैं, दो का क्यू लिख सकते हैं, दो का क्यू लिखेंगे अगर तो दो का पावर क्यू एक बट्टा आठ पहले से है तो ती, तीन बट्टा आठ हो जाएगा दो पर पावर, और तीन का स्क्वायर नौ होता है तो तीन का स्क्वायर लिखेंगे और नौ पहले से है दो बट्टा नौ हो जाएगा, ठीक है। अब तीन तीन आठ नौ इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन तीन आठ नौ इसका एलसीएम जो हो जाएगा, एलसीएम ऑफ तीन तीन आठ नौ, इसका एलसीएम जो हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बहत्तर करना है हमको, एक बट्टा तीन है, नीचे में तीन को बहत्तर करना है तो इसको चौबीस से गुना करना पड़ेगा, यानी दो पर पावर नीचे अगर चौबीस से करना पड़ेगा तो ऊपर भी चौबीस करना पड़ेगा, यानी चौबीस बट्टा बहत्तर। उसी तरीके से इसमें भी चौबीस करना पड़ेगा तो तीन पावर चौबीस बट्टा बहत्तर। उसी तरीके से इसमें कितना करना पड़ेगा, आठ को नौ से करना पड़ेगा बहत्तर के लिए, ऊपर भी नौ से करना पड़ेगा, दो पर पावर नौ तिया सत्ताईस बट्टा बहत्तर। उसी तरीके से तीन में पावर नीचे नौ है तो आठ से करना पड़ेगा, ऊपर भी आठ से करना पड़ेगा, तीन पावर सोलह बट्टा बहत्तर, ठीक है दोस्तों। अब सबका क्या हो गया, दो पर पावर चौबीस, इस पर पावर एक बट्टा बहत्तर लिख सकते हैं। उसी तरीके से तीन पर पावर चौबीस, इस पर पावर एक बट्टा बहत्तर लिख सकते हैं, दो पर पावर सत्ताईस, इस पर पावर एक बट्टा बहत्तर लिख सकते हैं, और तीन पावर सोलह है, इस पर पावर एक बट्टा बहत्तर लिख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखने से आपको क्या लग रहा है, देखने से क्या लग रहा है कौन सा बड़ा हो सकता है, तो दो वाला दो टर्म है, एक सत्ता पावर सत्ताईस है, एक पर पावर कितना है चौबीस है, तो सत्ताईस वाला हर हाल में बड़ा होगा, दो वाला में देखें सत्ताईस वाला बड़ा होगा, तीन वाला में कौन सा बड़ा होगा, चौबीस वाला बड़ा होगा। तो दोस्तों क्या लग रहा है आपको, तीन पावर चौबीस बड़ा होगा दो पावर सत्ताईस बड़ा होगा? तो देखने से लग रहा है कि तीन पावर चौबीस जो है वो बड़ा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। यानी दूसरा टर्म वाला जो है, दूसरा वाला तीन पावर एक बट्टा तीन, वो क्या हो जाएगा, सबसे बड़ी संख्या होगी, ठीक है दोस्तों। यानी तीन पावर एक बट्टा तीन यानी बी ऑप्शन इसका सबसे बड़ा हो जाएगा। इसको दोस्तों नाइनटीन नंबर क्वेश्चन को हम लोग रूट दिया हुआ यानी वर्गमूल निकालना है। तो मैंने क्या बताया था, इसमें बाय ऑप्शन बना सकते हैं और एक बेसिक मेथड से बना सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बाय ऑप्शन बताऊंगा, बेसिक बेसिक मेथड मैंने बता दिया है, आप लोग वहां से देख सकते हैं उसको दोबारा। और बाय मेथड बाय ऑप्शन बनाना हो तो क्या बताया था मैंने कि वैसा ऑप्शन जिसमें दोनों का स्क्वायर करने पर वो पहले वाले टर्म के बराबर आ जाए, स्क्वायर करके जोड़ने पर, तो पाँच का रूट अंडर पाँच का स्क्वायर प्लस रूट अंडर तीन का स्क्वायर करेंगे तो ये आठ हो जाएगा, जो कि पहले वाले टर्म के बराबर है। और मैंने एक और बताया था दोस्तों कि बीच वाला साइन वही होना चाहिए जो ऑप्शन में है, यानी यानी जो क्वेश्चन में है वही साइन बीच वाला होना चाहिए। तो क्वेश्चन में अगर माइनस साइन है तो ऑप्शन में माइनस वाला ही सही होगा, यहाँ पर प्लस है तो ये सही नहीं होगा। ठीक है, आठ तो हो रहा है, एक कंडीशन फुलफिल हो रहा है, दूसरा कंडीशन फुलफिल नहीं हो रहा है तो ये नहीं होगा। अब यहाँ पर इसका स्क्वायर तो होगा ही नहीं, इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका पाँच हो जाएगा, तीन, पाँच प्लस तीन करेंगे तो ये आठ हो जाएगा, आठ तो हो गया, और बीच का साइन माइनस है तो यहाँ भी माइनस है, यानी ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देख करके आराम से आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 91 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है माइनस दो पर पावर कितना है, माइनस दो, इस पर भी पावर कितना है, माइनस दो। ठीक है दोस्तों, इसका वैल्यू निकालना है। अब जो छोटी ब्रैकेट में मध्यम ब्रैकेट उसको सॉल्व करेंगे पहले, माइनस दो पर पावर माइनस दो। अब दोस्तों मैंने बताया था आपको कि x पर पावर यदि माइनस एन है, इसका मतलब हो जाता है ये x to the power n। ये अगर माइनस में है पावर, प्लस करना हो तो उसको एक बट्टा कर देंगे तो वो प्लस हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर माइनस दो पर पावर माइनस दो है तो इसको क्या करना पड़ता है, क्या करना पड़ेगा, माइनस दो, एक बट्टा माइनस दो पर पावर दो लिख सकते हैं इसको, क्योंकि माइनस में इसको प्लस करने के लिए बट्टा कर दिए एक बट्टा। अब इस पर टोटल पावर कितना है, माइनस दो है। अब इसका वैल्यू हो जाएगा एक बट्टा चार, एक बट्टा चार पर कितना, माइनस दो। अब दोस्तों एक बट्टा चार पर माइनस दो है, इसको प्लस करना हो अगर तो क्या करना पड़ेगा, फिर उल्टना पड़ेगा इसको। एक बट्टा चार को उल्टेंगे तो चार हो जाएगा डायरेक्ट, क्योंकि एक बट्टा चार को अगर चार बट्टा एक करेंगे तो चार ही हो जाएगा ना, तो चार हो गया और ये पावर प्लस हो जाएगा, यानी चार चौका सोलह, इसका आंसर हो जाएगा सोलह, यानी डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। दोस्तों अगर अच्छा लग रहा है तो जरूर शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। 92 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, रूट अंडर तीन का वैल्यू दिया हुआ है, रूट अंडर तीन का वैल्यू दिया हुआ है एक पॉइंट सात तीन दो, ठीक है, और इसका वैल्यू निकालना है। किसका वैल्यू निकालना है, चार प्लस तीन रूट तीन बट्टा में सात plus four root under three, इसका रूट, ठीक है, इसका वैल्यू हमको निकालना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर फोर प्लस तीन रूट अंडर तीन है और नीचे कितना है, नीचे है सात प्लस चार रूट तीन और टोटल का पूरा रूट है। ठीक है, यानी इसका वर्गमूल निकालना पड़ेगा पहले। तो वर्गमूल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, वैसा संख्या जिसका दोनों का स्क्वायर करके जोड़ने पर सात हो जाए और दोनों को गुना करके टू टू ए बी, यानी ए और बी में चेंज करना है इसको, जिसका टू ए बी भी इतना होना चाहिए। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर रूट अंडर चार और रूट अंडर तीन दोनों का स्क्वायर के जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा और दोनों में दोनों गुना करके दो से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा, यानी रूट चार प्लस रूट तीन, रूट अंडर चार प्लस रूट अंडर तीन का जो होल स्क्वायर करेंगे, इसका अगर होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है दोस्तों, तो ये आ जाएगा, ये टर्म अंदर वाला आ जाएगा, ठीक है, और पूरा का रूट है। अब दोस्तों अंदर में स्क्वायर है और बाहर रूट है तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी चार प्लस तीन रूट तीन है और नीचे क्या हो जाएगा, रूट अंडर चार प्लस रूट अंडर तीन, ठीक है। अब आगे इसको करेंगे सॉल्व, तो चार प्लस तीन रूट अंडर तीन है और नीचे क्या हो जाएगा, दो प्लस रूट अंडर तीन, ठीक है। इसको फिर से यहाँ से सॉल्व करते हैं अब, ठीक है, यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ऊपर वाले को क्या लिख सकते हैं हम लोग, ऊपर में हम लोग लिख सकते हैं, अगर उसमें दो कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा, दो कॉमन लेंगे दो प्लस कितना हो जाएगा, दो कॉमन लेंगे तो दो प्लस दो, दो प्लस रूट तीन हो जाएगा, ठीक है, दो प्लस रूट तीन और प्लस में एक रूट तीन बाहर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि दो दूना चार हो जाएगा और दो रूट तीन प्लस एक रूट तीन, तीन रूट तीन ऊपर हो जाएगा, उसी को चेंज कर दिए दो कॉमन लेके दो प्लस रूट तीन प्लस रूट तीन में। अब यहाँ पर दो प्लस रूट अंडर तीन नीचे में है। अब दोस्तों ये दोनों अलग अलग टर्म हो जाएगा इसके साथ, यानी दो टू प्लस रूट तीन और बट्टा में हो जाएगा टू प्लस रूट तीन और प्लस रूट अंडर तीन बट्टा टू प्लस रूट अंडर तीन। अब ये कट जाएगा, बचा कितना दो प्लस रूट तीन का वैल्यू एक दशमलव सात तीन दो, नीचे में दो प्लस रूट तीन का वैल्यू तीन दशमलव सात तीन सात तीन दो। अब दोनों का दशमलव तीन अंक पीछे दशमलव उड़ जाएगा, दो प्लस सत्रह सौ बत्तीस बट्टा सैंतीस सौ बत्तीस। अब दोस्तों ये दोनों को भाग देंगे अगर, तो दो प्लस ये दोनों को भाग देंगे तो उसका भागफल जो आया जाएगा वो आ जाएगा zero point four six four. अब दोनों को जोड़ेंगे टू पॉइंट फोर सिक्स फोर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, यानी सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इस इस टर्म के बाद ये एक समझने वाला टर्म है जो कि मैंने किया, मैंने क्या किया, इसको चार को चार लिखा प्लस दो रूट तीन प्लस रूट तीन किया, तीन रूट तीन को तीन रूट तीन को इस टर्म में चेंज कर दिया। अब ये दोनों में से दो कॉमन आ गया, दो प्लस रूट तीन और रूट तीन पहले से है, ठीक है दोस्तों, यही मैंने यहाँ पर किया है अभी, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, 93 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इसमें भी दोस्तों रूट अंडर थ्री का वैल्यू दिया हुआ है, अब इसका वैल्यू निकालना है। तो क्या है ये, तीन प्लस रूट अंडर छः और बट्टा में कितना है, बट्टा में है पाँच रूट तीन माइनस टू रूट अंडर बारह माइनस रूट अंडर बत्तीस और प्लस रूट अंडर पचास। इसका वैल्यू निकालना है, रूट तीन का वैल्यू दिया हुआ है, तो तीन प्लस रूट छः और नीचे कितना है पाँच रूट तीन माइनस, इसको क्या लिख सकते हैं, बारह को दो गुना चार गुने तीन, चार का वर्गमूल दो होता है तो दो बाहर हो जाएगा, यानी बाहर हो जाएगा दो दूना चार, अंदर तीन, ठीक है। और बत्तीस को क्या लिख सकते हैं, चार सोलह गुने दो, सोलह का चार बाहर आ जाएगा, यानी इसमें चार रूट दो हो जाएगा, माइनस चार रूट अंडर दो। अब पचास को क्या लिख सकते हैं, पच्चीस गुना दो, पच्चीस में से पाँच बाहर आ जाएगा, यानी पाँच रूट दो हो जाएगा, ये ये हो जाएगा प्लस पाँच रूट अंडर दो, ठीक है दोस्तों। अब अब क्या करेंगे हम लोग, ये पाँच रूट तीन ये है, चार रूट तीन ये है, तो पाँच में से चार गया तो रूट तीन खाली, ये खाली हो जाएगा रूट तीन, और ये है पाँच रूट दो है, उसमें से चार रूट दो घट रहा है तो ये कितना हो जाएगा रूट दो, ठीक है। अब अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग दोस्तों इसको क्या लिख सकते हैं, तीन को क्या लिख सकते हैं, रूट तीन गुने रूट तीन, रूट तीन गुने रूट तीन बराबर तीन होता है, प्लस छः को रूट अंडर तीन गुने रूट अंडर दो, रूट अंडर छः हो जाएगा। अब नीचे क्या है, रूट अंडर तीन प्लस रूट अंडर दो। अब दोस्तों क्या करेंगे हम लोग, दोनों में से रूट अंडर तीन कॉमन ले लेंगे, ऊपर बच जाएगा रूट अंडर तीन प्लस रूट अंडर दो, और नीचे में क्या है रूट अंडर तीन प्लस रूट अंडर दो, इससे ये कट जाएगा दोनों, बचेगा कितना रूट अंडर तीन, इसका वैल्यू एक दशमलव सात तीन दो, जो कि आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 94 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है, इसको आप लोग कोई ट्रिक कोई शॉर्टकट मेथड से नहीं बना सकते हैं, इसको आपको डिटेल्स में बनाना ही पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है 2010 का, ठीक है। इसको आप लोग खुद से सॉल्व करने का कोशिश करेंगे और अगर सॉल्व नहीं होता तो कमेंट करके बताएंगे, मैं आगे के सेशन में इसको जरूर सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है दोस्तों, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको हंड्रेड परसेंट सॉल्व करके देखिएगा, अगर नहीं होता है तो मैं आगे बता दूंगा इसको, ठीक है दोस्तों। 95 नंबर क्वेश्चन यानी आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ऊपर में क्या दिया हुआ है रूट अंडर सात और नीचे में कितना है सोलह प्लस छः रूट अंडर सात पूरे का रूट माइनस सोलह माइनस छः रूट अंडर सात और पूरे का कितना है रूट है। अब इसका वैल्यू निकालना है तो दोस्तों क्या करेंगे, इसका भी वर्गमूल, इसका वर्ग रूट अंडर मतलब वर्गमूल निकालना है, इसका वर्गमूल निकालना है, दोनों का वर्गमूल निकाल निकाल देंगे अलग अलग। तो इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा सोलह, कौन दो संख्या का स्क्वायर कर रहे हैं और योग निकाल दें जिसका योग सोलह हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर अगर तीन का स्क्वायर और रूट अंडर सात का स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर तीन तीन नौ और सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा, रूट अंडर सात का स्क्वायर सात, दोनों को योग करेंगे तो ये हो जाएगा सोलह, यानी एक संख्या हो जाएगा तीन का स्क्वायर और दूसरा संख्या हो जाएगा सात रूट अंडर सात का स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, यानी अब बीच में प्लस है तो प्लस और ये दोनों का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, रूट अंडर निकालेंगे तो रूट अंडर निकालेंगे इसका तो ये स्क्वायर खत्म हो जाएगा, तो रूट अंडर इसका ये हो जाएगा। ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर भी सेम है, तो यहाँ तीन यानी बीच का माइनस साइन है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा। ठीक है, अब रूट वर्गमूल निकालना था तो वर्गमूल निकालने निकालेंगे तो ये यही संख्या हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ क्या करेंगे, तीन प्लस रूट अंडर सात हो गया, इसका वर्गमूल और इसका वर्गमूल कितना है, तीन माइनस रूट सात, बीच में माइनस है, माइनस तीन माइनस रूट अंडर सात हो जाएगा। अब ऊपर रूट अंडर सात और नीचे कितना है, तीन प्लस रूट अंडर सात और माइनस प्लस माइनस तीन प्लस रूट अंडर सात, तीन तीन कट गया, ऊपर बच गया रूट अंडर सात और नीचे बच गया टू रूट अंडर सात, रूट अंडर सात कट गया, बचा कितना एक बट्टा दो, यानी इसका ए ऑप्शन सही हो गया। दोस्तों मैंने कुछ देर पहले बताया था आपको कि कैसे हम लोग वर्गमूल निकालते हैं, तो उसमें क्या था कि उसमें था कि ऑप्शन देख करके दोनों का स्क्वायर करके योग निकालते थे तो पहला टर्म के बराबर होता था, लेकिन यहाँ पर तो ऑप्शन नहीं है, यहाँ दूसरा ऑप्शन है, तो यहाँ पर वर्गमूल निकालने के लिए अनुमान लगाना पड़ेगा कि कौन से दो संख्या का स्क्वायर करके वर्ग करेंगे तो वो सोलह के बराबर हो जाए, और दोनों संख्या को गुना करके दो से गुना करेंगे तो ये इतना के बराबर हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो वही दोनों का उसी का अगर बीच में प्लस है उसका योग वर्गमूल हो जाता है और बीच में माइनस है तो उसका माइनस वर्गमूल होता है। तो यहाँ पर एक संख्या तीन है दूसरी संख्या रूट अंडर सात है, दोनों का स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो सोलह हो जा रहा है, और दोनों को अगर गुना करते हैं तीन गुना रूट अंडर सात और उसको दो से गुना करते हैं तो ये इसके बराबर हो रहा है, यानी ये संख्या जो है दिया हुआ वो इसका वर्गमूल है, और ये माइनस है तो माइनस वाला इसका वर्गमूल है। तो दोनों का वर्गमूल निकाल दिए और दोनों को जो माइनस था साइन है तो माइनस जोड़ माइनस कर दिए, बस आ गया आंसर। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आज का सेशन अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई कीजिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।